अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हो आप सभी लोग? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। तो आज हम बनाएंगे डिज़ाइनर श्रग एंड कुर्ती। सबसे पहले तो मैंने यहाँ पर फाइव मीटर लेस ले ली है और थ्री मीटर फैब्रिक लिया है। जो मैंने यहाँ पर जो फैब्रिक लिया हुआ है जॉर्जेट फैब्रिक है, तो इससे हम अपना श्रग तैयार करेंगे। सबसे पहले आपने इसको फ़ोल्ड कर लेना है। ऐसे मैंने सिंगल फ़ोल्ड कर कर इसको रख लिया है। अब जितनी भी लेंथ है वो ले लेनी है। तो जो यहाँ पर लेंथ है पैंतालीस इंच है श्रग की, आपकी जितनी भी हो आप उतनी ले लीजिएगा। और उसमें मैं फाइव इंच माइनस कर रही हूँ, जो कि हम फिर ऐड करेंगे इसमें, तो बचता है फोर्टी इंच। तो फोर्टी इंच का जो है श्रग मैं तैयार करूँगी और फाइव इंच की जो है हमारे यहाँ पर है फ्रिल लग करके तैयार हो जाएगी। तो जो टोटल लेंथ आएगी वो पैंतालीस इंच की आएगी। तो मैं जो अभी कटिंग कर रही हूँ, ये मैंने जो लिया है फोर्टी इंच लिया है। अब उसके बाद जो बंद वाली साइड है उधर मैं डेढ़ डेढ़ इंच का निशान लगा रही हूँ, क्योंकि हम यहाँ से अपना श्रग ओपन करेंगे और फोल्डिंग की हमें ज़रूरत पड़ने वाली है, तो उसके लिए हमें एक्स्ट्रा पट्टी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसीलिए मैं यहाँ पर डेढ़ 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 इंच का निशान लगा रही हूँ। इन निशानों को सीधा करने के बाद देखिए कुछ ऐसे ही फोल्ड होने में आ जाएगा। अब जितने भी निशान आपको लगाने हैं वो इसी लाइन से लगाने हैं, इससे पीछे नहीं हटना है आपको। अब देखिए जो मैं शोल्डर ले रही हूँ सिक्स एंड हाफ के ले रही हूँ, क्योंकि हम कॉलर ऐड करेंगे इसमें। अब जो आर्म होल हैं तो मैं सेवन इंच के आर्म होल ले रही हूँ और यहाँ फ्रंट एंड बैक का अच्छे से निशान लगा लीजिएगा। जो भी आपका साइज़ हो आप उसी साइज़ से जो है निशान लगा लीजिएगा, बस जो तरीका है वो सेम रहेगा। अब जितनी भी चेस्ट है वो ले लीजिए। तो चेस्ट यहाँ पर सोलह है तो सोलह का हाफ कर लीजिएगा और उसके बाद वेस्ट का एक निशान आपको लगाना है सिक्स एंड हाफ पर। अब जितनी भी आपको वेस्ट है, मतलब यहाँ पर चौदह इंच है तो चौदह का मैं हाफ करके ऐसे ले रही हूँ। अब आपने क्या करना है, इन निशानों को अच्छे से मिला देना है और यहाँ से देखिए वेस्ट से मैं लूजिंग दे रही हूँ, तो ए लाइन में ऐसे ये कटिंग आपको करना है। तो अच्छे से मैंने यहाँ पर निशान लगा लिया है। अब लूजिंग के लिए आपने एक्स्ट्रा फैब्रिक ले लेना है, तो मैं तकरीबन डेढ़ इंच से के हिसाब से एक्स्ट्रा फैब्रिक ले रही हूँ। अब ये निशान हमने कंप्लीट अच्छे से कर लिए हैं, तो चलिए निशानों पर अच्छे से कटिंग कर लेते हैं। और डिस्क्रिप्शन बॉक्स ज़रूर से चेक कर लीजिएगा, क्योंकि इसमें काफ़ी ज़्यादा चीज़ें मैं लिखती हूँ जो आपने समझने में काफ़ी ज़्यादा इजी रहेगी। तो अब ये देखिए मैंने कटिंग कर लिया है। इसी हिसाब से आपने बैक पार्ट कटिंग कर लेना है। तो मैंने फ्रंट पार्ट इसके ऊपर रख लिया है और देखिए जो हमने एक्स्ट्रा फैब्रिक छोड़ा था ना डेढ़ डेढ़ इंच का, वो आपने ऐसे निकाल करके रख लेना है या फिर पिनअप लगाकर ऐसे फोल्ड कर लीजिएगा। उसके बाद ही आपने बैक पार्ट कटिंग करना है।
तो अब देखिए मैं इन पर जो है निशान लगाकर कटिंग कर लूँगी। तो बैक पार्ट मैंने कटिंग कर लिया है। अब आपने लेना है इसमें से फ्रंट पार्ट, और फ्रंट वाला पार्ट आपने अच्छे से लेना है। और यहाँ पर मैं फ्रंट पार्ट के आर्म होल कटिंग कर लूँगी। उसके बाद यहाँ से हमें ओपन करना है अपने shrug को। तो ये बीचों बीच से आपने ओपन कर लेना है। अगर जॉर्जेट आपसे नहीं रुकती है तो फिर आप पिनअप इस पर लगा सकते हो, फिर आप अच्छे से इसको कट कर सकते हो। इधर उधर बहुत भागती है ये, तो इसलिए आप पिनअप कर कर रखिएगा। तो फ़िलहाल तो मैंने अभी ये बीचों बीच से जो है कट कर लिया है। अब दोनों पार्ट कुछ इस तरीके से आ जाएंगे। इन पर आपको टिक का निशान लगा कर के रखना है ताकि आप जब इसको फोल्ड करो तो कन्फ्यूज़न ना हो। तो मैंने अभी यहाँ पर देखिए फ़ोल्ड कर कर रख लिया है इसको। अभी फ़ोल्ड करने के बाद आपने लेस लेनी है और यहाँ पर अटैच कर देनी है। तो दोनों पल्लों पर मैं ऐसे लेस को अटैच कर दूँगी। तो अभी हमने यहाँ पर देखिए फ़ोल्ड करने के बाद लेस अटैच कर ली है। अब आपने ये दोनों पार्ट ऐसे रखना है और नेक कटिंग करना है अपने कॉलर के लिए। तो जो हम नेक की चौड़ाई लेंगे वो ढाई इंच की लेंगे और लंबाई जो मैं ले रही हूँ वो भी ढाई इंच की लूँगी, क्योंकि कॉलर हम सोलह इंच का फ़िक्स बिल्कुल फिक्स बैठता है। तो सोलह इंच का कॉलर रखने के लिए मैं ढाई ढाई इंच की लंबाई एंड चौड़ाई ले रही हूँ। अब इन निशानों पर आपको अपने नेक को अच्छे से कटिंग कर देना है। आप ज़्यादा करके बिल्कुल भी कटिंग नहीं कीजिएगा, क्योंकि ये जॉर्जेट फैब्रिक है तो उससे हमारा जो जॉर्जेट है फैल जाता है, तो कॉलर बड़ी भी हो सकती है, तो इतना ही लीजिएगा। अच्छा, अब मैंने यहाँ पर बैक पार्ट ले लिया है। बैक पार्ट में भी आपने जो है चौड़ाई सेम रखनी है, बट मैं यहाँ पर एक इंच की जो है लंबाई रख रही हूँ। तो ये हाला हम कटिंग कर रहे हैं बैक साइड का। अब ऐसे देखिए यहाँ पर आपने रख लेना है और जो फ्रंट पार्ट है तो ऐसे आर्म होल आपने उल्टी साइड से देखिए रखना है ऐसे, और यहाँ पर सिलाई लगा देनी है। तो मैंने अभी आर्म होल पर सिलाई अच्छे से लगा ली है। अब जो भी फिटिंग है तो वहाँ पर देखिए मैंने कच्चा कर लिया है सुई से, उसके बाद आप फिटिंग लगा लीजिएगा। तो मैंने अभी यहाँ पर फिटिंग लगा ली है। अब फिटिंग लगाने के बाद देखिए जो साइड से कॉर्नर हैं ये बहुत ज़्यादा निकले हुए हैं, क्योंकि हमने इसको ए लाइन में कटिंग किया है। तो उसके लिए कॉर्नर हमें यहाँ से गुलाई देनी है। तो उसके लिए क्या करना है, ऐसे आपने अच्छे से इसको फोल्ड कर कर रख लेना है। देखिए इतना सारा कोना है तो ये निकल जाएगा। अब आपने शोल्डर से रखना है इंची टेप को, और यहाँ पर जितनी भी लेंथ है तो सेम लेंथ आप ऐसे लेते जाइए, शोल्डर से रखते जाइए इंची टेप को, और सेम लेंथ आपको यहाँ से लेते जाना है। देखिए ऐसे गोलाई से आपने लेंथ को रखना है। तो यहाँ से मैंने उनतालीस उनतालीस इंच ऐसे लंबाई ले रही हूँ मैं, और ये देखिए बहुत अच्छी गोलाई हमारी बनकर आ जाएगी और ये कॉर्नर भी अच्छे से कट हो जाएगा। तो ऐसे आप सिलने के बाद ही कट कीजिएगा, क्योंकि हम पहले से अगर कट कर कर रख लेते हैं फिर भी हमारा जो कॉर्नर है हल्का रह जाता है। अब देखिए फिटिंग लगने के बाद ये सीधा होकर कुछ ऐसे नज़र आएगा। अब हम इसमें कॉलर अटैच कर लेंगे। तो सबसे पहले तो मैंने यहाँ पर कॉलर को जो है बना कर के रख लिया है। ऐसे देखिए इसमें भी हमने लाइनिंग का फैब्रिक लगाया है और जॉर्जेट भी यूज़ की है। तो ऐसे आपने कॉलर अटैच कर लेनी है।
सबसे पहले देखिए कॉलर को ऐसे नापना है, बिल्कुल परफेक्ट बैठनी चाहिए। अब उल्टी साइड से ये लगाना हम शुरू करेंगे इधर की साइड से और पलट करके ये सीधी साइड आ जाएगी। तो ऐसे आपने ये कॉलर अटैच कर लेना है यहाँ पर। अभी मैंने कॉलर को अटैच कर लिया है। अगर कॉलर लगाना नहीं आती है तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से चेक ज़रूर से कर लेना। अच्छे से अभी ये हो चुका है। अब चलिए स्लीव्स कटिंग कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर देखिए फोर फोल्ड में ऐसे फोल्ड कर कर रख लिया है स्लीव्स का फैब्रिक। अब लेंथ आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हो। मैं वेल स्लीव्स यहाँ पर बना रही हूँ तो ट्वेल्व इंच की जो है मैं लंबाई रख रही हूँ। यहाँ पर ढाई इंच का मार्क करना है और ऐसे जैसे हम नॉर्मल स्लीव्स कटिंग करते हैं उसी तरीके से मैं यहाँ पर स्लीव्स को कट कर लूँगी। और मोरी आपने ले लेनी है, जितनी भी आपकी मोरी हो। मैं यहाँ पर फोर एंड हाफ इंच की मोरी ले रही हूँ, उसके बाद एक्स्ट्रा फैब्रिक ले रही हूँ। तो इन निशानों पर आपने अच्छे से कटिंग कर देना है। और अगर वीडियो पसंद आता हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर से कर देना। और चैनल पर पहली बार आए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से करके जाइएगा। अब देखिए जो हमारी लेंथ से जो हमारा फैब्रिक बचा था तो वहाँ से हमें अपनी वेल स्लीव्स कटिंग करनी है, यानी कि हम अपनी फ्रिल कटिंग कर लेंगे। तो थ्री थ्री इंच का ऐसे मार्क कर लीजिएगा, गोलाई हमें थ्री थ्री इंच की देनी है। अब उसके बाद जितनी भी फैब्रिक की लेंथ है उतनी मैं रख रही हूँ, आपको जितनी भी लेंथ रखनी हो आप अपने अकॉर्डिंग रख लीजिएगा। अब इन निशानों पर अच्छे से आपने ये जो है फ्रिल को कटिंग कर लेना है। तो ये हमारी कम कपड़े में भी वेल स्लीव्स बनकर रेडी हो जाएंगी। तो देखिए ऐसे ये आ गया है। अब अपने मोरी पर ऐसे सिलाई लगा लेनी है अपनी स्लीव्स पर, और जो हमारी फ्रिल है उस पर भी ऐसे सिलाई लगा लेनी है। और उसके बाद इसमें हम अटैच करेंगे। तो सबसे पहले तो ये देखिए दोनों फ्रिल को अलग कर लेते हैं। ऐसे देखिए दोनों बन कर के आई हैं। अब इन पर सिलाई लगा लेनी है और स्लीव्स पर भी सिलाई लगानी है। तो मैंने अभी स्लीव्स पर अच्छे से सिलाई लगा ली है। अब फ्रिल लेनी है, उस पर भी अच्छे से सिलाई लगानी है। स्लीव्स को सीधा कर लीजिएगा और फ्रिल को भी सीधा करने के बाद देखिए कुछ ऐसे आपने इसको अटैच करना है, जैसे कि हम स्लीव्स लगाते हैं ना अपनी कुर्ती में, सेम उसी तरीके से अपनी फ्रिल को अपनी स्लीव्स में अटैच कर दीजिएगा। सिलाई से सिलाई मिलनी चाहिए और ऐसे यहाँ पर राउंड राउंड सिलाई कर देनी है। तो अच्छे से देखिए ऐसे बना कर के आपने स्लीव्स को रख लेना है, अपनी कुर्ती में अटैच कर लेना है। मैंने यहाँ पर अपने देनी देखिए दोनों स्लीव्स को अटैच कर लिए है। अब स्लीव्स में आप पीको करना चाहते हो तो पीको करा सकते हो, बट मैं यहाँ पर ऐसे लेस लगाऊंगी फोल्ड करने के बाद। तो दोनों स्लीव्स ऐसे तैयार कर लेना है। अच्छा, अब हम अपने फ्रिल लगाएंगे अपने श्रग में। तो फ्रिल देखिए मैंने यहाँ पर बना करके रख ली, एक साइड से फोल्ड कर लिया है। इसकी लंबाई तीन मीटर के तकरीबन है और इसकी जो चौड़ाई है वो फाइव इंच है। मैंने एक साइड से फोल्ड कर लिया है। अब चलिए मैं इसमें गैदरिंग बना करके आपको दिखाती हूँ। सबसे पहले तो अपने पट्टी को ले लेना है और अपने सिटिल को मशीन से निकाल लेना है बाहर। अब देखिए इसको ऐसे ही आपको छोड़ देना है, ना कि आपको धागा फंसाना है। तो सिंपल तरीके से आपने जो सिटिल है उसमें डाल देनी है मशीन में, धागा बिल्कुल भी नहीं फांसना है उसमें। और अब अपनी जो मशीन की चाल है उसको बड़ी बड़ी कर लेना है और ऐसे फैब्रिक को देखिए ढीला छोड़ते जाएं, आगे की साइड लूजिंग की तरह आपको बढ़ाते जाना है। तो अगर आपको ज़्यादा गैदरिंग चाहिए तो ज़्यादा कपड़ा आपको आगे की साइड देना है और कम चाहिए तो हल्का हल्का कपड़ा लूज़ छोड़ना है। तो ऐसे आपने फ्रिल अच्छे से तैयार कर लेनी है। ऐसे बहुत जल्दी फ्रिल जो है तैयार हो जाती है और कोई भी ज़्यादा देर नहीं लगती है। तो ऐसे फ्रिल को तैयार कर कर एक बार ज़रूर से ट्राई करना, अच्छा लगेगा आपको। तो जो है हमारी कंप्लीट ऐसे ही ये फ्रिल हमने तैयार कर लेनी है। तो फ्रिल मैंने अभी अच्छे से तैयार कर ली है और इसको हम अपने श्रग में अटैच करेंगे। तो जो हमारी फ्रिल है एक साइड से फोल्ड करना है हमें, देखिए इधर से मैं ये फोल्ड कर लूँगी ताकि हम अपनी स्लीव जो हम फ्रिल है उसको अच्छे से अटैच कर सकें, कोई भी धागे वगैरह उसमें ना निकलें। आप अगर इसमें पीको कराना चाहते हो तो आप पीको भी करा सकते हो, बट फोल्ड करना चाहते हो तो फोल्ड भी कर सकते हो। अब उल्टी साइड से अपनी फ्रिल को रखें श्रग के ऊपर और ऐसे यहाँ पर नॉर्मल तरीके से सिलाई लगा दीजिएगा। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब किए बिना ना जाएं और पहले से ही क्या हुआ है तो उसके लिए thank you so much. तो ऐसे पूरी फ्रिल को हमें अटैच कर लेना है, कंप्लीट ऐसे ही लगा लेनी है फ्रिल को। अभी मैंने देखिए जो है फ्रिल को कंप्लीट कर दिया है और जितनी भी बचती है एक्स्ट्रा फ्रिल तो उसको कट कर दीजिएगा और इधर की साइड से भी आपने ऐसे फ्रिल को फोल्ड कर देना है। तो अभी मैंने अच्छे से फोल्ड कर दिया है। अब मैं इसमें जो है अपनी जो लेस है उसको अटैच करूँगी। तो इसके ऊपर जो हम लपकी सिलाई लगाते हैं तो वहाँ पर हमें लपकी सिलाई ना लगाते हुए यहाँ पर आपने अपनी जो है लेस अटैच कर लेनी है। तो ऐसे लेस कंप्लीट कर लेना है आपको। तो ये लेस देखिए मैंने कंप्लीट कर ली है, पूरी फ्रिल हमारी बन कर के तैयार हो चुकी है। अब देखिए नेक में आपको हल्का सा काम करना है, आप इसको स्किप भी कर सकते हो, अगर करना हो तो कर सकते हो। मैंने यहाँ पर लुपियाँ बना ली हैं और ये थ्री लुपियाँ मैं ऐसे लगा लूँगी ताकि जो हमारा नेक है वो बंद हो सके। आप अगर चाहें तो लगा सकते हो और ना चाहें तो स्किप भी कर सकते हो। फ़िलहाल तो मैंने अभी इसको तैयार कर लिया है और ये जो है हमारी स्लीव्स है ये भी हमने रेडी कर ली है और फ्रिल भी हमारी तैयार हो चुकी है। तो पूरा जो श्रग है वो रेडी हो गया है। और पास से मैं आपको दिखाती हूँ, देखिए यहाँ पर हमने थ्री बटन यहाँ पर लगा लिए हैं और ये लुपियाँ लगा ली हैं। तो ऐसे हमारा कॉलर बन करके आ गया है। और उसके साथ देखिए मैंने यहाँ पर सिंपल कुर्ती एंड ट्राउज़र बनाया है।
तो ऐसे आप बना सकते हो। अगर आपको पता करना है कि कितना फैब्रिक इसमें टोटल लग गया है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स ज़रूर से चेक कर लेना, उस पर मैं लिखती हूँ कि कपड़ा कितना मीटर लेना है आपको। तो आज के लिए बस इतना ही, अब मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में।